आज तो आस्मान में मौसम बहुत अच्छा था, मज़ा आ रहा है, हवाएं चल रही है, चलो, धर्ती पे भी एक लुखत उठा के आते हैं इन हमाओ का आज आइनेश को भी आस्मान की सेर कराती हूँ वाँ पेरी अलेश चोड़ी मिलेगी अलेशा येई, स्टोरी मिलेगी, तो आज स्टोरी सुननी है हाँ चलो, एक स्टोरी सुनाते हैं कभी भी जूट नहीं बोलना है? हम, नेवर से लाइज एक बच्चा था, उसका नाम था मेहुल वो स्कूल जाता था, उसके दोस्तों के साथ खेलता था ऐसे ही खेलने खेलने में उसने जूट बोलना सीख लिया है? हाँ, उसने जूट बोलना सीख लिया और ऐसे ही वो छोटा-चोटा-चोटा-चोटा जूट बोलता था फिर एक दिन उसके पैरेंट्स ने उसको जूट बोलते हुए पकड़ लिया है? हाँ उसको जूट बोलते हुए पकड़ लिया और उसको बहुत ज़ादा डाटा डाट तो खाई लेकिन उसमें अपने माबाप को ये रिप्लाइ दिया ये कहा कि जूट बोलने से किसी का कोई नुकसान नहीं होता तो पैरेंट्स ये सुनके बहुत हैरान हो गए लेकिन उनको ये समझ में आ गया कि ऐसे समझाने से इसका कुछ नहीं होगा उसके फादर ने डिसाइड किया कि मैं इसको अलग तरीके से ये बात समझाओंगा कि जूट बोलने कितना खराब होता है जूट बोला था कि उसको बिना चश्मे की दिखाई दे रहा था, उसको दिखाई नहीं दे रहा था, इसके कारण ये एकसिजन्ट हो गया, और जो बॉस था, उसका बहुत बुरा हाल था, एकसिजन्ट की वजय से बहुत अच्छी इस्थिति में नहीं था, उसको बहुत ज्यादा चोट लग गया क्योंकि जो बॉस था उसकी तब्बत इतनी खराब हो इसको फूना कुझ हो गया ओर इसको होस्पिटल ले जाना पड़ां तो जूठ बोलना कितना खराब होता है ये बात तुम्हें समझनी है मेहुल ये मेहुल के पिताजी उसको समझा रहे थे और उस मेहुल को भी अब हम लाइफ की कुर्वानी नहीं दे सकते हमें जिंदगी एक ही बार मिलती है हमें जूट नहीं बोलना चाहिए यह जूट कि वह अपने घर जाता है और वह कहता है कि मैं कभी भी जूट नहीं बोलूँगा नहीं तो इसके कारण मैं किसी अपने को या अपने आपको ही नुक्स ठान पहुँचा दूँगा तो मैं आज से कभी जूट नहीं बोलूँगा इस स्टोरी से क्या सीका ह। कि हम जूट पहीं बोला चाहिए क्या तो कभी हम जूट बोलेंगे यह हर गुड यूमन बिंग पर लगू होता है चाहे बड़े हो चाहे चोटे हो हो कि हमें कभी जूट बोलोगे? नए, मैंने तो एक्जामपल देख लिया, उस ड्राइवर ने एक जॉब ले ली, उसे बॉस को जूट बोलकर और उसे कार में बिट्या दिया, और फिर बॉस का भी नुकसान हुआ और उसका भी नुकसान हुआ तई बार, तो हमेर कभी जूट नहीं बोलना चाहिए, कभी जूट बोलोगे? नए, नए, बाई बाई, जल्दी आना, जल्दी आउंगी, बाई बाई ने, बाई बाई